मैं स्वस्तिक का कुछ परियोग आपको बता रहा हूँ पहला, जब भी हम स्वस्तिक बनाते हैं Irrespective of any direction कुम-कुम का स्वस्तिक आप किसी भी दिशा में बना सकते हैं कुम-कुम यानि जो हमारा सिंदूर होता है, रोली होती है उससे आप स्वस्तिक किसी भी दिशा में बना सकते हैं अगर आप एक साबुत, long, इस स्वस्तिक की चारो रिचाओं पे लगाते हैं तो आपकी जीत होगी हर दिशा में आप कोई भी कारे करने जाएंगे, बिजनस करने जाएंगे अगर आप एक departmental store चलाते हैं, एक e-commerce agency चलाते हैं या आप marketing करते हैं किसी भी product की या एक leader है किसी भी field में जो कारे करेंगे उसमें success आपको जरूर मिलेगी